सबी किसान साथियों को नव वर्स की बहुत-बहुत बधाईयां आपका आगामी नव वर्स मंगल मैं हो जो भी किसान भाई बजाच हिंदुस्तान लिम्टेड ग्रूप में अपना गन्ना बेच रहे हैं उन किसान भाईयों की दर्द को रामधारी सिंग दिनकर जिनको राष्ट कभी कहा गया है कि कविता की यह पंक्तियां बया कर रही है यह कविता कभी ने भारतियों की मानसिक गुलामी पर कुठारा घात करने के लिए लिखी थी लेकिन आज के संदर्व में यह कविता गन्ना किसानों पर जिनका पैमेंट बजाज मिल से नहीं हो पा रहा है उन पर बहुत सटीक बैठती है इस कविता का प्रतेक चर रामधारी सिंग जी के समय में जितना प्रासंगिक था आज भी यह पंक्तियां उतनी ही प्रासंगिक है करपया गन्ना किसान धीरे धीरे ही सही लेकिन गन्ने वा मिलों की गुलामी से बाहर निकलने का प्रयास करें अन्ने था ऐसा समय न आ जाए जब बहुत देर हो जाए और आपके सोचने विचारने की छमता विलुप्त हो जाए तो फिर इस एरिया को महराष्ट का विधर्ब बरने में देर नहीं लगेगी जब बजाज एरिया का किसान आदम हत्या करने को मजबूर होगा और अंत में रामधारी सिंग्जी की इन पंक्तियों के साथ आपसे विदा लेता हूँ ये नौवर्स हमें सीकार नहीं है अपना ये तेवहार नहीं है अपनी ये तो रीती नहीं है अपना ये विवहार नहीं दराठी ठुरती है सर्दी से आकास में कोहरा गहरा है बाग बजारों की सरहद पर सर्द हवा का पहरा है दूना है प्रकर्ति का आंगन, कुछ रंग नहीं, नुमंग नहीं हर कुई है घर में दुबका हुआ, नौ वर्सका ये कोई धंग नहीं जंद मास भिंत जार करो, निजमन में तनिक विचार करो नए साल नया कुछ हो तो सही, यो नकल में सारी अकल वही दुल्ला समंद है जन्मन का, आई है अभी बहार नहीं ये नौ वर्स हमें सुईकार नहीं, ये अपना ये तेवहार नहीं ये धुंद कुहासा डहने दो, रातों का राज समटने दो प्रकर्ति का रूप निखरने दो, भागुन का रंग बिखरने दो प्रकर्ति दुल्हन का रूप धर, जब स्नेह सुधा बरस आएगी नौ सत्ष स्यामला दर्ती माता, जर घर खुस हाली लाएगी तब जू चैत्र सुकुल की पर्थम्तिती, नौ वर्स मनाया जाएगा आर्या वर्ति की पुन्य भूमि पर जैगान सुनाया जाएगा युक्त प्रमार से स्वयम सिद्ध, नौ वर्स हमारा हो पर सिद्ध आर्यों की कीर्ति सदा सदा, नौ वर्स चैत्र सुक्ल परति बदा अनमोल विरासत के धनिकों को चाहिए कोई उधार नहीं ये नौ वर्स हमें स्वीकार नहीं, है अपना ये तेवहार नहीं अपनी ये तो रीत नहीं, है अपना ये तेवहार नहीं